Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम फिर से आपके ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस के लिए एक और हिंदी का पैसेज लेकर आए हुए हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में 2022 में पूछा भी गया था। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम देख लेते हैं कि हम इस पैसेज को कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। पहला सेंटेंस इसमें है कि हमें पालतू और मूक पशुओं की तरह किसी के पीछे नहीं चलना चाहिए। हमें पालतू और मूक पशुओं की तरह किसी के पीछे नहीं चलना चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए सेंटेंस के लास्ट में यहाँ पे चलना यहाँ पे एक वर्ब है और वर्ब के लास्ट में ना आया हुआ है और इसके बाद चाहिए आ गया है। और जब भी किसी भी वर्ब के लास्ट में ना या नहीं आया हो और उसके बाद चाहिए आ जाए तो वहां पे आपको शुड का यूज करना होता है। ये चीज आपने मॉडल वर्ब में पढ़ा होगा कि चाहिए के लिए हम शुड का यूज करते हैं, बट उसके पहले एक वर्ब जरूर होना चाहिए और उस वर्ब के लास्ट में ना या नहीं आना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे है कि हमें पालतू और मूक पशुओं की तरह किसी के पीछे नहीं चलना चाहिए। अब चलना यहाँ पे एक वर्ब है, लास्ट में ना आया और इसके बाद चाहिए आया हुआ है, यानी कि यहाँ पे आप शुड का यूज कर सकते हैं। तो कैसे इसको ट्रांसलेट करेंगे? सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट लिखना होगा। सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है? हमें। तो हमें के लिए यहाँ पे हो जाएगा वी, और इसके बाद हम as a helping verb use करेंगे यहाँ पे शुड का, ये हो जाएगा we should. और जो जब भी हम किसी मॉडल वर्ब का यूज करते हैं तो जनरली ट्रांसलेशन में क्या होता है कि हम पीछे से मीनिंग रखते हुए आगे की तरफ आते हैं। ऐसा हमें ट्रांसलेशन करना होता है। ज्यादातर सेंटेंस में ऐसा होता है कि हम पीछे से ट्रांसलेट करते हुए आगे की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा गया हमें, और उसके बाद लास्ट में आया चाहिए। तो चाहिए की अंग्रेजी यहाँ पे हो गई शुड, और चाहिए के पहले आया चलना। बट फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर देखा जाए तो चलना का मतलब यहाँ पे सच में वॉक करना नहीं है। जब आप इस सेंटेंस का सेंस निकालते हैं तो पता चलेगा कि यहाँ पे किसी के पीछे चलने की बात हो रही है, यानी किसी को फॉलो करने की बात हो रही है। तो ये चीज आपको सेंटेंस में जरूर समझना होगा। इसीलिए हम आपसे बार-बार कहते हैं कि शब्दों पर ना जाएं, भावनाओं को समझें। तो आपको सेंटेंस का सेंस समझना होगा। तो इसमें पीछे चलने का मतलब किसी को फॉलो करना है, तो इसलिए यहां पे आप कर सकते हैं कि we should, और इसमें नहीं भी आया हुआ है तो हो जाएगा नॉट. यहां पे नॉट का यूज करेंगे, वी शुड नॉट. अब पीछे चलना के लिए यहां पे हो जाएगा follow, we should not follow. अब किसी के यहां पे आ गया, पीछे चलना के पहले क्या आ गया? किसी के। तो किसी के के लिए आप क्या लिख सकते हैं? एनी वन। किसी के के लिए एनी वन का यूज कर सकते हैं। We should not follow any one. अब देखिए ये ट्रिक के साथ ट्रांसलेट हो रहा है। सबसे पहले सब्जेक्ट तो लिखना ही होता है, आपको पता है कि असर्टिव सेंटेंस का स्टार्टिंग सब्जेक्ट से होता है, और इसके बाद पीछे से केवल मीनिंग रखते हुए हम आगे की तरफ आ रहे हैं। किसी के के लिए यहाँ पे हो गया एनी वन, और इसके पहले क्या आया? की तरह। और की तरह के लिए हम किसका यूज कर सकते हैं? लाइक का यूज कर सकते हैं। लाइक या फिर एज का यूज होता है, की तरह के जैसे, इसके लिए। तो यहाँ पे की तरह के लिए सीधे लाइक का यूज कर देंगे।
अब यहाँ पे है कि पालतू और मूक पशुओं, किसकी तरह? पालतू और मूक पशुओं। तो सबसे पहले यहाँ पे पालतू के लिए लिख सकते हैं लाइक पेट, और और के लिए यहाँ पे आ जाएगा एंड, पेट एंड, और मूक की अंग्रेजी होती है डम। डम का मतलब गूँगा होता है, मूक यानी गूँगा, और उसके लिए डम वर्ड का यूज करते हैं जिसमें बी साइलेंट है, इसको डम बोला जाता है। और पशुओं के लिए यहाँ पे आप लिख सकते हैं एनिमल्स। तो देखिए कितनी आसानी से ये सेंटेंस हमारा ट्रांसलेट हो गया कि we should not follow anyone like pet and dumb animals. तो चलिए देखते हैं अगला सेंटेंस। जीवन के संघर्षों एवं आने वाले खतरों का निर्भीकता एवं साहस के साथ सामना करना चाहिए। तो यहाँ भी देखिए करना, सामना करना, इसमें वर्ब है, ना आया हुआ लास्ट में, और इसके बाद चाहिए आ गया, यानी कि यहाँ भी हम शुड का यूज कर सकते हैं। बट इसमें अगर देखा जाए तो इस सेंटेंस में कहीं सब्जेक्ट लिखा नहीं गया है, लेकिन अगर हम पूरे सेंटेंस को देखते हैं तो इसमें भी सब्जेक्ट हमें ही है, यहाँ भी सब्जेक्ट we ही है। तो क्योंकि ये भी एक असर्टिव सेंटेंस है तो यहाँ भी सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे वी, और इसमें भी चाहिए आ गया तो यहाँ पे शुड का यूज कर सकते हैं, we should. और इसके पहले आ गया कि सामना करना, और सामना करना की अंग्रेजी क्या होती है? फेस। सामना करना के लिए फेस का यूज कर सकते हैं। तो वी शुड फेस यानी हमें सामना करना चाहिए, यहाँ तक तो हो गया। अब किसका सामना करना चाहिए? आने वाले संघर्षों एवं आने वाले खतरों का, संघर्षों एवं आने वाले खतरों का। तो यहाँ पे संघर्षों के लिए कर सकते हैं फेस द ट्रबल्स, या फिर स्ट्रगल्स कर सकते हैं संघर्षों के लिए, द स्ट्रगल्स एंड। तो संघर्षों के लिए यहाँ पे हो गए स्ट्रगल्स, और आने वाले खतरों का यहाँ पे है, तो जरूरी नहीं कि एक एक वर्ड का हम यहाँ पे मीनिंग रखते जाएँ। तो यहाँ पे सीधे हम खतरों के लिए डेंजर्स भी लिख सकते हैं, स्ट्रगल्स एंड डेंजर्स, डेंजर्स। और बचा क्या इसमें? जीवन के है, तो हो जाएगा इन लाइफ, इन लाइफ या फिर ऑफ लाइफ। वैसे तो इन यहाँ पे बेटर रहेगा। We should face the struggles and dangers in life, यानी कि हमें जीवन के, अ, संघर्षों को और खतरों का सामना करना चाहिए। अब कैसे करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये क्या है, एडवर्ब है। कैसे सामना करना चाहिए? निर्भीकता एवं साहस के साथ। तो निर्भीकता के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फियरलेसली वर्ड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि फियर का मतलब डर होता है, फियरलेस का मतलब निडर, और इसको एक एडवर्ब की तरह यूज करना है तो इसमें एल वाई ऐड कर देंगे, फियरलेसली हो जाएगा। तो क्या होगा कि we should face the struggles and dangers in life fearlessly.
यहाँ पे आप कर सकते हैं फियरलेसली। वैसे तो इसमें दो दो चीजें लिखी गई हैं कि निर्भीकता एवं साहस के साथ। तो अगर देखा जाए तो लगभग एक ही सेंस है इसका। तो भले कभी-कभी होता है हिंदी वाले सेंटेंस में एक ही सेंस वाले दो वर्ड तीन वर्ड यूज कर दिए जाते हैं, केवल उसको और इफेक्टिव बनाने के लिए, उसमें और वजन लाने के लिए। लेकिन आपको इंग्लिश में ऐसा नहीं करना है, आप ऐसे एक ही वर्ड उसके लिए यूज कर सकते हैं। तो हो गया कि we should face the struggles and dangers in life fearlessly. हमें केवल सेंटेंस का जो सेंस है वही केवल देना है, जरूरी नहीं कि एकदम वर्ड टू वर्ड हम एकदम लिटरली ट्रांसलेशन करें, और ऐसा ही करने के चक्कर में हम मिस्टेक कर देते हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स अगला सेंटेंस हमारा क्या है इसमें कि भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो, भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल व लुभावना क्यों ना हो, हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्टी आपको हो सकता है कि भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो। तो इस तरह के जब भी सेंटेंस आते हैं कि चाहे कितना भी, तो ऐसे सेंटेंसेस को आप कैसे ट्रांसलेट करेंगे? इसके लिए फ्रेंड्स आपको एक स्ट्रक्चर याद रखना होगा कि जब भी ऐसा हुआ कि चाहे कितना भी, इस तरह का अगर आ जाता है सेंटेंस में, जैसे मान लीजिए कि कोई, कोई चाहे कितना भी विद्वान क्यों ना हो, कोई चाहे कितना भी विद्वान क्यों ना हो। अब देखिए बिल्कुल इसी तरह का ये सेंटेंस है, जैसे यहाँ पे कि भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो, वैसे यहाँ भी कि कोई चाहे कितना भी विद्वान क्यों ना हो। तो जब भी इस तरह के सेंटेंस आते हैं तो इसमें सबसे पहले आपको how ever का यूज करना होगा। यह स्ट्रक्चर आपको याद रखना है कि चाहे कितना भी के लिए सबसे पहले आपको how ever का यूज करना है, और इसके बाद इसमें जो एडजेक्टिव आया हुआ है, जो भी एडजेक्टिव इसमें आया हुआ है, तो इसमें एडजेक्टिव क्या है, विद्वान है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो एडजेक्टिव है विद्वान, तो विद्वान के लिए आप यहाँ पे लिख सकते हैं लर्नेड, how ever learned. और इसके बाद आपको सब्जेक्ट लिखना होगा जिसके बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे कोई की बात हो रही है, यानी कि अ पर्सन कर सकते हैं, a person, however learned a person. और इसके बाद आपको इसमें मे बी का यूज करना होगा। सबसे पहले how ever, फिर एडजेक्टिव और फिर सब्जेक्ट आएगा, और इसके बाद आपको मे बी का यूज करना होगा। अब चलिए इसी स्ट्रक्चर पे हम इस वाले सेंटेंस को बनाते हैं। जैसे है भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो, तो सबसे पहले इसमें किसका यूज करना है, how ever का यूज कर देना है, how ever.
अब इसमें एडजेक्टिव क्या है? एडजेक्टिव कैसे पता चलता है? कैसा लगाने पे। आप कैसा लगा के क्वेश्चन करिए, एडजेक्टिव मिल जाएगा। जैसे कोई कैसा क्यों ना हो, विद्वान क्यों ना हो, ऐसे आप देखिए भविष्य कैसा हो, उज्जवल एवं लुभावना। तो इसमें ये हमारा एडजेक्टिव है, उज्जवल एवं लुभावना। तो अब how ever के बाद आपको लिखना होगा उज्जवल के लिए ब्राइट लिख सकते हैं, how ever bright. एवं, एवं का मतलब और ही होता है, उसके लिए आप एंड का ही यूज करेंगे। How ever bright and, और लुभावना के लिए आप क्या लिख सकते हैं? लुभावना का मतलब ललचाने वाला, उसके लिए आप टेम्पटिंग वर्ड का यूज कर सकते हैं। कहीं भी लुभावना अगर आ गया तो उसके लिए अट्रैक्टिव या फिर टेम्पटिंग वर्ड का यूज कर सकते हैं। अगर टेम्पटिंग वर्ड आपको नहीं पता है तो उसकी जगह पे आप अट्रैक्टिव का भी यूज कर सकते हैं, यानी जो हमें आकर्षित करे, हमें ललचाए, तो अट्रैक्टिव यहां पे आ सकता था। तो how ever bright and tempting, और इसके बाद यहां पे सब्जेक्ट होना चाहिए जिसके बारे में बात हो रही है। तो बात किसकी हो रही है? भविष्य की बात हो रही है। तो भविष्य की इसमें बात हो रही है तो यहां पे हो जाएगा the future, the future. और इसके बाद क्या आना चाहिए? मे बी आना चाहिए, तो यहां पे हो जाएगा मे बी। तो देखिए इसी स्ट्रक्चर पे ये बहुत ही आराम से बन गया कि however bright and tempting the future may be, यानी कि भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो। और इसके बाद फिर से आ गया कि हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। यहां पे भरोसा करना वर्ब है, ना आया लास्ट में, और उसके बाद चाहिए आ गया, यहां भी शुड का यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें नहीं भी है तो should not आएगा। तो हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए, यानी कि we should not. I hope ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया होगा, तो इसको मिटा देते हैं। तो यहां पे हो जाएगा हमें भरोसा नहीं करना चाहिए, यानी कि we should not, we should not. आप चाहे तो इसमें मस्ट not भी लगा सकते हैं या फिर should not ही लगा सकते हैं। We should not. अब भरोसा करना के लिए सीधे रिलाई वर्ड का यूज आप कर सकते हैं, रिलाई ऑन। तो भरोसा करना के लिए रिलाई ऑन का यूज आप कर सकते हैं, और उस पर है उसका यूज यहाँ पे शायद फ्यूचर के लिए, भविष्य के लिए किया गया है, तो यहाँ पे आप इट का यूज कर सकते हैं। तो हो गया कि we should not rely on it, हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। However bright and tempting the future may be, भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल व लुभावना क्यों ना हो, we should not rely on it, और हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। अब आगे देखते हैं कि हमें बीती हुई बातों को बार-बार नहीं सोचना चाहिए। हमें बीती हुई बातों को बार-बार नहीं सोचना चाहिए। अब यहां पे बीती हुई बातों के लिए हम क्या लिखें?
ऐसे कुछ वर्ड्स या फ्रेजेस आ जाते हैं जिसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब इसके लिए कौन सा वर्ड यूज़ करें। तो बीती हुई बातों, जो भी कुछ बीत चुका है वो सब क्या है? वो सब पास्ट है। तो सीधे आप इसके लिए पास्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो हमें बीती हुई बातों को बार बार नहीं सोचना चाहिए। सोचना यहाँ पे वर्ब है, लास्ट में ना आया और फिर चाहिए आ गया, यानी कि यहाँ भी शुड का यूज़ कर सकते हैं। तो हमें के लिए यहाँ पे हो जाएगा वी, और नहीं सोचना चाहिए है तो हो जाएगा should not, we should not, और सोचना के लिए यहाँ पे थिंक का यूज़ कर सकते हैं। We should not think, हमें नहीं सोचना चाहिए। अब बीती हुई बातों को इसके लिए आप सीधे कर सकते हैं of the past, of the past, क्योंकि थिंक के साथ प्रेपोजिशन ऑफ़ का यूज़ करते हैं। तो we should not think of the past, हमें बीती हुई बातों को नहीं सोचना चाहिए। और बार बार के लिए आप क्या लिख सकते हैं? बार बार के लिए अगेन एंड अगेन कर सकते हैं या फिर रिपीटेडली कर सकते हैं। तो ये इजी है, अगेन एंड अगेन। तो बार बार के लिए आप लिख सकते हैं अगेन एंड अगेन। अब लास्ट सेंटेंस हमारा है कि बस अपने कर्तव्यों के प्रति सचेत रहना चाहिए। यहाँ भी लास्ट में चाहिए आ गया, रहना चाहिए, तो यानी कि इसमें भी आप शुड का यूज़ कर सकते हैं। तो और यहाँ पे बस जो आया हुआ है इसके लिए आप ओनली या फिर जस्ट का यूज़ कर सकते हैं। और इसमें भी अगर देखा जाए तो कोई सब्जेक्ट लिखा नहीं गया है, बट यहाँ भी हम वी को ही सब्जेक्ट रखेंगे क्योंकि इसमें भी हम की ही बात हो रही है। तो हो जाएगा सचेत रहना चाहिए, तो we should be, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे वी, और यहाँ भी चाहिए आया हुआ है तो शुड का यूज़ कर सकते हैं, we should. और बस के लिए अगर आप चाहें तो यहाँ पे ओनली का यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले, ओनली, ओनली we should. और सचेत रहना के लिए बी अवेयर कर सकते हैं, सचेत रहना के लिए अवेयर वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। और अवेयर क्योंकि एक वर्ब नहीं है तो इसके लिए रहना की अंग्रेजी बी लिखनी पड़ेगी, हो जाएगा only we should be aware, केवल हमें सचेत रहना चाहिए। अब किसके प्रति? अपने कर्तव्यों के प्रति, अपने कर्तव्यों के प्रति। तो अवेयर के साथ भी ऑफ का यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पे के प्रति के लिए ऑफ का यूज़ कर सकते हैं। Only we should be aware of, अपने कर्तव्यों है तो अपने के लिए आवर का यूज़ करेंगे क्योंकि वी है सब्जेक्ट, we के साथ अपने के अंग्रेजी आवर लिखते हैं, और कर्तव्यों के लिए हो जाएगा ड्यूटीज।
कर्तव्यों के लिए ड्यूटीज का यूज कर सकते हैं, ड्यूटी यानी कर्तव्य। तो बस हमें कर्तव्यों के प्रति, अपने कर्तव्यों के प्रति सचेत रहना चाहिए, यानी कि only we should be aware of our duties. तो इस तरह से देखिए कितने आसानी से ये पूरा पैसेज ट्रांसलेट हो गया। ये दिखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर लगता है, लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो ये बहुत ही आसानी से ट्रांसलेट हो जाता है। हाँ, कहीं पे अगर किसी ऐसे स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ी, जैसे यहाँ पे आ गया था कि भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो, तो इसके लिए कुछ स्ट्रक्चर भी हमें पता होने चाहिए। और अगर आप ऐसे एडवांस स्ट्रक्चर भी पढ़ना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं advance structure by Nitin sir, तो आपको ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएंगे। तो I hope friends ये पैसेज आपको समझ में आ गया होगा और इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर हमारे वीडियोस आपको हेल्पफुल लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें।